नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। बिहार में दो सीट, कुशेश्वर स्थान और तारापुर में हुए उपचुनाव अब लगभग संपन्न हो चुके हैं, क्योंकि परिणाम सबके सामने है। जेडीयू ने जीत दर्ज कर लिया है, लेकिन समीक्षाओं का दौर जो है वो अब शुरू हो गया है। हारने वाली पार्टी से लेकर बेहतर तैयारियों के बाद अपना परफॉर्मेंस करने वाली सभी पार्टियां अब समीक्षा कर रही हैं कि आगे और क्या कुछ बेहतर कर सकते हैं। ऐसे में दो सीटों पर हुए जो उपचुनाव थे, उस चुनावों के परिणाम में एक बेहतर तैयारी दिखी और वो तैयारी दिखी चिराग पासवान की। उन्होंने जितनी मेहनत की उसका नतीजा ये हुआ कि महज कुछ महीने पहले नई पार्टी बनी, नया सिंबल मिला, लेकिन उसके बावजूद भी बिहार में तीसरे नंबर पर वो रहे। पहले नंबर पर जेडीयू, दूसरे नंबर पर राजद और तीसरे नंबर पर जो चिराग पासवान की पार्टी थी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास, वो तीसरे स्थान पर है। उन्होंने कांग्रेस को भी पीछे कर दिया। और क्या कुछ पार्टी की अगली रणनीति है, हमारे साथ लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के मीडिया प्रभारी हैं कृष्ण कुमार कल्लू। कल्लू जी, बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार।
देखिए, जीत तो हो गई, खुशी आपके खेमे में भी आई है, पूर्ण तरीके से जीत नहीं लेकिन खुशी आपके खेमे में आई है, लेकिन क्या समीक्षा करेंगे और बेहतर करने के लिए?
देखिए, सबसे पहले तो तमाम बिहार वासियों को दीपावली की हार्दिक हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के जो उम्मीदवार थे, दोनों सीट पे उनका जो प्रदर्शन रहा है बहुत ही अच्छा रहा है। आप तमाम साथी जानते हैं कि बिहार के मुखिया श्री नीतीश कुमार जी और परिवार के सदस्य के द्वारा मेरे पूरे पार्टी, मेरे पूरे परिवार को छितर बितर कर दिया गया, नष्ट कर दिया गया और सत्ता का दुरुपयोग कर नीतीश कुमार यह चुनाव जीते हैं। ना कि नीतीश कुमार को बिहार की जनता ने मत दिया है। शासन प्रशासन, शराब की बोतलें, कपड़ा, साड़ी, पैसा से लोगों को प्रलोभन दिए हैं। ये अपने सरकारी तंत्र का ये यूज किए, चाहे वो डीएम हो, एसपी हो, एसडीओ हो, वीडियो हो, ये दोनों सीट पे ये लोग काम किए। चुनाव प्रचार खत्म हो गया था तो जनता दल यू के कई मंत्री, कई सांसद, कई विधायक और नेतागण वहां क्या कर रहे थे, ये सवाल
तो अगर ये सवाल भी है कि अगर आप इतना गंभीर आरोप लगा रहे हैं, ये आरोप सिर्फ आप ही नहीं लगा रहे हैं बल्कि ये राजद के तरफ से भी लगाए जा रहे हैं, तो क्या अगर इतना सब कुछ हुआ तो फिर आपको वोट नहीं मिलना चाहिए शायद?
देखिए, वोट जनता का हमें मिला है, उसमें कहीं कोई if but नहीं है। लेकिन जिस तरीके से नीतीश कुमार ने धांधली अपने अधिकारियों से उन्होंने करवाया, ये धांधली करवा के ही ये जीते हैं, ये आप जान लीजिए। नीतीश कुमार जी को जीरो वोट आया है, जीरो, हम इसको एक भी वोट नहीं मानता हूं।
लेकिन उत्साहित तो पूरी जेडीयू है और सारा श्रेय एनडीए के जितने भी नेता हैं वो नीतीश कुमार को दे रहे हैं।
परिस्थिति के मुख्यमंत्री हैं, जरा भी आ, बोलने में परहेज नहीं है भाई। क्या मुख्यमंत्री जी को जनता ने मैंडेट दिया है मुख्यमंत्री बनने के लिए? भारतीय जनता पार्टी के आशीर्वाद पे वो मुख्यमंत्री बने हुए हैं। तो नीतीश कुमार जी सत्ता का दुरुपयोग कर आज मुख्यमंत्री बने हुए हैं। और सबसे बड़ी बात, आखिर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास क्यों लगातार कल से बोल रही है कि हमारी जीत है? हमारी पार्टी तीसरे नंबर पे है, ठीक है। हम लोगों ने राष्ट्रीय पार्टी कांग्रेस को पछाड़ा, वो चौथे नंबर पे आ गया। और कोई भी व्यक्ति जब लड़ाई
चलिए, आपकी खुशियां कांग्रेस को पछाड़ देने से है या जो स्थितियां रही कि इतने सारे आपके सामने षड्यंत्र किए गए उसके बावजूद भी आपने बेहतर परफॉर्मेंस किया? दोनों सवाल हैं।
नहीं नहीं, इतने षड्यंत्र के बाद भी हम लोगों का जो प्रदर्शन रहा, जनता का जो आशीर्वाद मिला, जो जन समर्थन मिला, ये अपने आप में बहुत कुछ कहता है। और कहता ही नहीं है, बिहार की जनता ने सब दिखा दिया। जिस तरीके से इन तमाम लोगों के षड्यंत्र के तहत सिंबल को भी फीच करा दिया गया। नया सिंबल था हम लोगों का हेलीकॉप्टर, दस दिन भी ठीक से प्रचार करने का समय नहीं मिला।
लेकिन आपके प्रचार को तो सीएम नीतीश कुमार ने भी किया, एनडीए के सारे नेताओं ने किया, हेलीकॉप्टर से घुमा करते थे।
नहीं ठीक है, बिहार की जनता ने वो समझ नहीं पाया, क्योंकि देखिए हमारा जो सिंबल था, हमारे नेता दिवंगत पद्मभूषण स्वर्गीय रामविलास पासवान जी, जो दूसरे अंबेडकर भी कहे जाते हैं भारत के, उनके खून पसीने से बनाई हुई पार्टी बंगला, उसको परिवार के लोग ने या मुख्यमंत्री ने फीच करा दिया। फिर भी बिहार की जनता ने नहीं माना और तीसरे नंबर पे पहुंचा ही दिया।
चलिए, आपने आपकी मुस्कान जो है उससे एक सवाल उभर के आ रहा है। आपने जब हमारी इससे पहले बातचीत हो रही थी तो हम उस बंगले के बारे में बात कर रहे थे, प्रिंस के साथ वो बंगला दिखा था, जो मफलर होता है आपकी पार्टी का उसमें वो दिखा था। सवाल भी हमने किए थे, लेकिन आज सवाल वहां नहीं है। सवाल ये है कि जब एनडीए के मंच पर आप उनको चाचा बोलते हैं, समझ गए मैं किन के बारे में बात कर रहा हूं, वो कहा करते थे कि इस चुनाव में चिराग वोट कटवा बन के आया है। क्या आपने वोट काटा है? क्या आपने कांग्रेस को बर्बाद किया? क्या आपने राजद को हरवाने का जिम्मा स्वीकार करते हैं? अगर वो ये कह रहे थे कि आप वोट कटवा बने हैं।
देखिए, जिस व्यक्ति की आप नाम ले रहे हैं, अब उस व्यक्ति का नाम लेने के लिए दिल गवाह नहीं करता है, क्योंकि उस व्यक्ति ने बहुत अच्छा नहीं किया है।
वोट कटवा का मतलब क्या होता है ये तो उन्हीं को बताना चाहिए।
तो फिर जवाब तो उनको मिल ही गया ना कि अगर मैंने वोट काटा तो भी बेहतर परफॉर्मेंस किया।
नहीं ना, वो बेहतर परफॉर्मेंस नहीं किए हैं। अपने जमीन को उन्होंने बेच दिया, अपने परिवार को उन्होंने बेच दिया, अपने जिस भगवान की वो पूजा करते हैं उस भगवान के उन्होंने बेचने का काम किया। अब भगवान को बेच के, जमीन को बेच के और कहते हैं कि हम चुनाव जीत गए हैं।
लेकिन औकात आपने दिखा दी ना कि हम अकेला, आपने इतने सारों के साथ मिलकर के जो परफॉर्मेंस किया, हमने अकेला औकात दिखाई, सत्तर साल पुरानी पार्टी को भी नीचे कर दिया।
सोच लीजिए, उस वक्त ना आपकी जन्म हुई होगी ना हमारी जन्म हुई होगी। पंजा छाप कांग्रेस को भी हम लोगों ने पीछे छोड़ा। तो कहीं ना कहीं चिराग पासवान जी शेर का बेटा है और जंगल चीर के निकलता है, गीदड़ की तरह पीछे से वार नहीं करता जिस तरीके से परिवार के लोगों ने किया, ये पीछे से वार किए भाई। और उसके साथ नीतीश कुमार जी, वही नीतीश कुमार जी के गोद में इन्होंने जाके बैठा, जिस नीतीश कुमार जी ने एक फूल तक चढ़ाने को लिए उन्होंने एक समय नहीं निकाला बरसी के मौके पर।
लेकिन उनके घर पे तो गए थे।
आखिर सोचिए भाई, ये कैसी दोहरी नीति। और तो और माननीय मुख्यमंत्री जब बिहार में कोई भी शहादत होते हैं जब हमारे सैनिक, उसमें नहीं आते हैं मुख्यमंत्री जी। अभी दो दिन चार दिन पहले कैप्टन कर्नल जी का जो डेड बॉडी आया था, कहाँ गए थे मुख्यमंत्री जी? कहाँ गए उनकी संवेदना? चुनाव में लगे हुए थे, क्या नहीं जाना चाहिए था उन्हें? नीतीश कुमार जी जवाब दीजिए ना भाई, क्यों नहीं जवाब देते हैं आप?
चलिए, ये तो रही बातें, जो तस्वीरें हैं बखूबी आपने संदेश दे दिया है अपने काम के बदौलत, और जो लोग आप पर हमले बोलते थे जवाब मिल गया होगा और कार्य आपके बेहतर हैं, ये कहा जा सकता है। सवाल ये है कि जिस तरीके की टक्कर दिखी राजद और जेडीयू के बीच में, जेडीयू तो खुश है, जाहिर सी बात है उनकी दिवाली मन रही है, राजद का दिवाला निकल रहा है। राजद अब इस पूरे हार को एक तरीके से भुना रही है। क्या आप भी ये मानते हैं, क्योंकि राजद कह रही है कि तेजस्वी यादव का कद बढ़ा है?
देखिए, ये आरजेडी का अपना पर्सनल मामला है, इस मामले में मैं कोई टीका टिप्पणी नहीं करूंगा। बहरहाल लोक जनशक्ति पार्टी के पास खोने के लिए क्या था और पाने के लिए क्या था, ये नहीं, ये तमाम जनता जानती है, ठीक है ना।
ये तो तेजस्वी भी बोल रहे हैं। बिल्कुल।
रहा बात नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जी का है, ये उनके पार्टी का अंदरूनी मामला है, उस पर मैं नहीं सोचता हूँ कि कोई टीका टिप्पणी करना बहुत जरूरी है। वो चूंकि मैं उनके पार्टी का प्रवक्ता भी
लेकिन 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 बिल्कुल पार्टी के अंदर खाने की वो बात है, आप उस पर नहीं बोलेंगे। लेकिन लालू प्रसाद यादव सिर्फ चुनाव में आए थे सपोर्ट करने, हार गए, वो वापस दिल्ली निकल गए।
क्या आपको नहीं लगता कि आज जो कद देने की बात तेजस्वी यादव को कही जा रही है कि कद उनका बढ़ा है, बढ़ा है क्या जब राजद ने ब्रह्मास्त्र चला दिया था?
अच्छा, मैंने तो पुनः दोहरा रहा हूँ, देखिए राष्ट्रीय जनता दल के हम प्रवक्ता नहीं है ना नेता है कि मैं उनके बारे में कोई टीका टिप्पणी करूँ।
लेकिन आप राजद से बच क्यों रहे हैं, ये तो बताइए।
नहीं नहीं, बात बचने की नहीं है, बात है कि राजद के अगर हम प्रवक्ता होते, नेता होते तो राजद के प्रति बोलते, लेकिन राजद के जब हम प्रवक्ता ही नहीं है, जब नेता ही नहीं है, तो फिर उन पर टीका टिप्पणी करने का कोई जरूरत नहीं। हाँ, एक चीज़ मैं बोलूँगा, लालू प्रसाद यादव जी हमारे अभिभावक हैं, वो स्वस्थ रहें, दीर्घायु लंबा हो उनका।
चलिए, अगली तैयारी क्या है, अगली रणनीति, क्योंकि अब तो चुनाव के परिणाम भी आ गए, अब तो एक हौसला भी अंदर से बढ़ा होगा, एक उम्मीदें भी बढ़ी होंगी। अगली तैयारी क्या है? क्या चुनाव खत्म हो गया, अब चिराग दिल्ली चले जाएंगे या अभी बिहार में रहेंगे?
आशीर्वाद यात्रा हम लोगों का पाँच जुलाई से चल रहा है, तकरीबन पाँच महीना से, और ये कंटिन्यू करेगा। और अगर आशीर्वाद यात्रा का जो ब्रेक कहें तो सिर्फ और सिर्फ पर्व को लेकर के, क्योंकि आप तमाम साथी जानते हैं कि दीपावली पर्व, चाहे लोक आस्था का महापर्व छठ, सब कोई इसमें अपने आप में व्यस्तता रहती है, लेकिन हमारे नेता 24 गुने सेवन बिहार के धरती पे रहेंगे अवेलेबल। इस चीज़ को मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ।
चलिए, कई और राज्यों में चुनाव होने हैं, क्या उधर भी कुछ तैयारी चल रही है? क्योंकि अब उपचुनाव से थोड़ा बाहर जाकर सवाल पूछना जरूरी समझते हैं।
बिल्कुल, उत्तर प्रदेश में चुनाव लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास लड़ेगी, बखूबी लड़ेगी नहीं, जीतेगी भी, वहाँ के सरकार में हिस्सेदार भी रहेगी।
अच्छा, तो मतलब एनडीए के साथ की कुछ तैयारी है या अकेले दम पर फिर इस बार बिगुल फूकेंगे?
देखिए, चुनाव के वक्त गठबंधन का स्वरूप तय हुआ कि हमको किसके साथ रहना और किसके साथ जाना है, और राष्ट्रीय नेतृत्व, राष्ट्रीय कार्यकारिणी और वहाँ के स्थानीय जो प्रदेश अध्यक्ष होते हैं वो तय करेंगे। ये भी ऑथराइज पर्सन हम नहीं है बताने के लिए।
चलिए, तो देखा आपने किस तरीके से, वैसे तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, एक बार पुनः आपको बधाई, दिवाली के साथ साथ आपको इतनी बड़ी जीत मिली है, ये जीत आप जिस तरीके से देख रहे हैं उसके लिए। तो जो तस्वीरें लगातार बन रही है और ऐसे में बिहार में हुए दो सीटों पर उपचुनाव के बाद में गदगद चेहरा दिख रहा है लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास का। जो तस्वीरें दिखी इस चुनाव में, इतनी पुरानी पार्टी और देश की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी को जिन्होंने अपने नीचे कर दिया है, चौथे नंबर पर पहुंचा दिया है कांग्रेस को, जीत ये भी वो समझ रहे हैं।